हलो क्रेंट्स पॉस्टिक गवान किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं हरी प्याज यानि के स्प्रिंग अनियर की सबजी यह खाने में बहुत टेस्टी रहती है हेल्दी तो प्याज रहते ही हैं और साथ में बहुत ही क्विक रैसिपी है और आपको यह रैसिपी बहुत पसंद आएगी तो चलिए मैं आपको बताती हूं इसकी सामगरी यहां पर मैंने 500 ग्राम हरे प्याज लिये हैं इनको अच्छे से कट करके धोलिया है एक छोटी कटोर ऐसिए बहुत अच्छी में अच्छी बनती है आप हरे प्याज आप्याज कें साथ बनाते हों कि टमाटर के साहथ हों कि आप चन्न की डाल के साथ एस्ची बनती है कि तो reflect रैस्पी बताती हूं यहां पर मने एंदे पैन में तेल ड़ा दिया है पमधनिकों दैनाषन ह्रुट जो रहा है, तो अब बनाएं गर्म हाइं dalाट मैं दडरी है, तो आप ये शब्तल तो अको ड़ी हम बनाएं दोट वगा रहा है उजएब। तेल हम चेक कर लेते हैं, तेल हमारा गरम हो रहा है, इसमे मादी चमज जीरा, प्याज के साथ चने की दाल लोग कॉंबिनेशन बहुत अच्छा लगता है, जीरा मादी ब्राउन होजे, आदी चमज हल्दी, एक चमज पिसे मर्च, एक चमज पिसा लिया, अरे प्या लेट करना है, आपी जोए मैने चलेगी राल गलाते रखें, आपी सब्गी को चपाती, कराटे तपिका साथ अप्ती, आपी चमज मर्च, आपी चमज मर्च, एक चलाएंगे, मसाले और प्याज और चैने की डाल से अच्छे से मिक्स करेंगे, पांच मिंट में सब्जी रेडी हो जाती है, कुछी चैने की डाल हमने गला ही रखी थी, इसको बॉइल करने भी जरूद नहीं, साथ में बड़ी जल्दी पक जाती है चैने की डाल, और बहुत हैंदी है सब्जी, विटामिन और पोटेन से रीच है बिलकुल, इसको मेचे बकाएंगी 5 मेचे लिए, इसको मेचे बकाएंगी 5 मेचे लिए, प्याज लिटे बैट गएंगी बिलकुल, और यह बनने के बाद थोड़े और कम हो जाएगी सब्जी, इसको मेचे लिए 2 मिनट और लिए, पकने मेचे बट देते हैं इसको फिलकुल, इसको देखेंगी हैं, हाज ना दोचुके हैं रमारी सब्जी भी लेगी है, बहुत जल्दी बनकी कद्री, प्याज के साथ चनने की जाल बहुत जल्दी पक जाती है, मारी सब्जी मेचे रेड़ी है, बैट आप कर देते हैं, इसमें किसी खटाएगा यूज नहीं, गरम मसाले का यूज नहीं लेकिन बहुत अच्छी लगती है, आप भी एड़ मत करिए कि उससे फिर इसका टेज बिगर जाएगा, तो यह देखिए हमारे प्याज और चनने की जाल की सब्जी मेचे बिल्दी है, इसको निकाल ले से, बहुत हैल्दी सब्जी है यह, इस पर जाली सब्जी निकाल लेकिए, यह देखिए फ्रेंड्स हमारे स्प्रिंग अनियार की सब्जी बिल को रटी है, बहुत अच्री बनी है, आप भी बनाएगे, और अगर आपको मेरे रस्पी पसंद आती है तो प्लीज आप मेरे चननल को लाईशे, सब्स्क्राइब जरूर करिए, ठंक्स मेरे